Hi guys, welcome to BE BANKER. स्वागत है आपका आज के क्लास में, आज के वीडियो में। मैं हूं प्रीति मैम और आज मैं लेकर के आ गई हूं आपके लिए एक और नई ज़बरदस्त सी वीडियो। सो, आज की वीडियो होने वाली है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, क्योंकि इसमें मैं लेकर के आई हूँ ढेर सारे ऐसे शब्द जो हम लोग रोज़ इस्तेमाल करते हैं, जिन्हें अगर आप वाकई अंग्रेजी बोलना चाहते हैं तो आपको जानना ही चाहिए। ये शब्द और ये इनके सेंटेंसेस और इनका उच्चारण ये और इनका मतलब, ये सारी चीज़ें इस वीडियो में होंगी, तो बने रहिएगा वीडियो के एंड तक। तो जल्दी से शुरू करते हैं आज के वीडियो। उसके पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप कर सकते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब। चैनल सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकॉन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि आप हमारी कोई भी लेटेस्ट अपलोड मिस ना करें। आप सीधे सीधे हमसे जुड़ सकते हैं इस व्हाट्सएप नंबर के जरिए हमारी बुक्स, हमारी ई बुक्स और हमारी कोर्सेज के बारे में जानने के लिए। आप कर सकते हैं हमें follow Facebook, Instagram, Telegram, Twitter, TikTok, Helo, सारी की सारी सोशल मीडिया साइट्स पर। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहला जो शब्द है वो है होपफुली। होपफुली का मतलब क्या होता है? उच्चारण पहले देख लीजिए, होपफुली, होपफुली। होपफुली का मतलब क्या होता है? उम्मीद है कि या आशापूर्वक, उम्मीद है कि या आशापूर्वक। चलिए इसका इस्तेमाल देखते हैं। होपफुली यू विल अंडरस्टैंड, इस लाइन का इस्तेमाल तो हम लोग आए दिन करते ही रहते हैं। उम्मीद है आप समझ जाएंगे या उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। So hopefully you will understand, उम्मीद है आप समझ जाएंगे। Hopefully you will understand. Originally, अगला शब्द है ओरिजिनली, यानी कि मूल रूप से या मूलतः। ओरिजिनली यानी कि मूल रूप से या मूलतः। ओरिजिनली दे वर फार्मर्स, मूल रूप से वे किसान थे। ओरिजिनली दे वर फार्मर्स, मूल रूप से वे किसान थे। रफली यानी कि मोटे तौर पर या मोटा मोटी। रफली यानी कि मोटे तौर पर या मोटा मोटी। सो बेसिकली ये नेगेटिव के लिए यूज़ होता है। ये, अ, कई बार नेगेटिव, अ, में इसका प्रोना-, इसका जो यूजेज है वो बेअदबी के लिए भी होता है, मतलब बेअदबी के लिए, मतलब बदतमीजी के लिए, ठीक है। नेगेटिव, अ, सेंस में अगर इसको इस्तेमाल करना हो तो आप कहीं पे अगर कोई बदतमीजी से पेश आ रहा है तो उसके लिए भी आप रफली का इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए इसका इस्तेमाल देखते हैं। ही ड्राइव्स रफली, वो बेअदबी से ड्राइव करता है, मतलब वो गाड़ी जो है वो बहुत रफ गाड़ी चलाता है, बहुत रफली। आपने बहुत सारे लोगों को सुना होगा ये बोलते हुए, अरे बहुत रफ गाड़ी चलाता है। मतलब क्या है, वो बेअदबी से गाड़ी चलाता है, मतलब उसको बिल्कुल भी समझ नहीं है गाड़ी चलाने की, रफ तरीके से गाड़ी चलाता है, रैश ड्राइविंग करता है, ठीक है। तो ऐसे रफली को आप नेगेटिव वे में इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला है सिग्निफिकेंटली, यानी कि गौरतलब है कि, या महत्वपूर्ण बात यह है कि, या महत्व के साथ कोई बात बताई, बताई जाने वाली कोई बात, या काफ़ी, ये चारों ही जगह पे आप सिग्निफिकेंटली का यूज कर सकते हैं। चलिए यूजेज देख लीजिए। हर इंग्लिश इम्प्रूव्ड सिग्निफिकेंटली, उसकी अंग्रेजी में काफ़ी सुधार हुआ, उसकी अंग्रेजी में काफ़ी सुधार हुआ। हर इंग्लिश इम्प्रूव्ड सिग्निफिकेंटली। तो आप सबकी इंग्लिश में सिग्निफिकेंटली सुधार हुआ है या नहीं, मुझे ज़रूर कमेंट करके बताएं। चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला है टोटली, यानी कि पूरी तरह से। टोटली यानी कि पूरी तरह से। आई टोटली फॉरगॉट, मैं पूरी तरह से भूल गया। आई टोटली फॉरगॉट, मैं पूरी तरह से भूल गया।
ट्वाइस यानी कि दो बार या दुगना। ट्वाइस मतलब दो बार या दुगना। I watched it twice, मैंने इसे दो बार देखा। I watched it twice. अब इट मतलब आप किसी सामान की बात कर सकते हैं, किसी मूवी की बात कर सकते हैं, किसी वेब सीरीज की बात कर सकते हैं। I watched it twice, मैंने इसे दो बार देखा। वॉच के मतलब होता है जब आप कोई चलचित्र देखते हैं तब हम लोग वॉच का प्रयोग करते हैं। अगर आपने अभी तक चैनल पे अवेलेबल लुक सी वॉच के बारे में वीडियो नहीं देखी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जाइए चेक कीजिए और जानिए कि लुक सी और वॉच आखिर इन तीनों में फ़र्क क्या है। तो अभी चेक कीजिए, मतलब इस वीडियो के बाद चेक करिएगा। चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला है एल्सवेयर, यानी कि किसी दूसरे स्थान में, कहीं और या और कहीं। किसी दूसरे स्थान में, कहीं और या और कहीं, मतलब elsewhere. She went shopping elsewhere, वह कहीं और खरीदारी करने चली गई। मतलब प्लान कहीं और का था बट वो कहीं और चली गई। तो she went shopping elsewhere, वह कहीं और खरीदारी करने चली गई। एवरीवेयर यानी कि हर जगह या सब जगह। एवरीवेयर यानी कि हर जगह या सब जगह। एयर इज एवरीवेयर, हवा तो हर जगह है। एयर इज एवरीवेयर, हवा हर जगह है। ऑब्वियसली यानी कि जाहिर है या स्पष्ट रूप से। ऑब्वियसली यानी कि जाहिर है या स्पष्टतः। ऑब्वियसली ही इज लाइंग, जाहिर है वो झूठ बोल रहा है। जाहिर है वो झूठ बोल रहा है। Obviously he is lying. Perfectly यानी कि पूरी तरह से, पक्के तौर पर या बिल्कुल। परफेक्टली पूरी तरह से, पक्के तौर पर या बिल्कुल। I am perfectly fine, मैं पूरी तरह से ठीक हूँ। I am perfectly fine, मैं पूरी तरह से ठीक हूँ। फिजिकली यानी कि शारीरिक रूप से। फिजिकली यानी कि शारीरिक रूप से। He was present physically, वह शारीरिक रूप से मौजूद था। होता है ना क्लास में मैम पढ़ा रही है, मन नहीं लग रहा, तो हम लोग फिजिकली वहाँ प्रेजेंट होते हैं, मतलब शारीरिक रूप से हम लोग उस क्लास में प्रेजेंट होते हैं पर मानसिक रूप से कहीं और होते हैं, घर पे होते हैं कि मम्मी पता नहीं क्या बना रही है। सो, इसको फिजिकली होते हैं, मतलब शारीरिक रूप से मौजूद होना बोलते हैं। So he was present physically मतलब वह शारीरिक रूप से मौजूद था। सक्सेसफुली यानी कि सफलतापूर्वक। सक्सेसफुली यानी कि सफलतापूर्वक। He successfully completed the project, उसने प्रोजेक्ट को सफलतापूर्वक पूरा किया। He completed the project successfully, ही उसने सब प्रोजेक्ट को सफलतापूर्वक पूरा किया। सडनली यानी कि अचानक, अचानक से या एकाएक। सडनली यानी कि अचानक, अचानक से या एकाएक। इट हैपेंड सडनली, यह अचानक हुआ। इट हैपेंड सडनली, यह अचानक हुआ। ट्रूली यानी कि सही मायने में या वास्तव में। ट्रूली यानी कि सही मायने में या वास्तव में। इट इज ट्रूली अमेजिंग, यह वास्तव में आश्चर्यजनक है। इट इज ट्रूली अमेजिंग, यह वास्तव में आश्चर्यजनक है।
ऑल टुगेदर यानी कि पूरी तरह से या कुल मिलाकर। ऑल टुगेदर यानी कि पूरी तरह से या कुल मिलाकर। That is altogether wrong, यह पूरी तरह से गलत है। That is altogether wrong, यह पूरी तरह से गलत है। टुगेदर यानी कि साथ में या साथ साथ। टुगेदर का मतलब साथ में या साथ साथ। वी आर टुगेदर, हम साथ साथ हैं। मूवी देखी है ना आप? किसने किसने मूवी देखी है जल्दी कमेंट करके मुझे बताइए। वी आर टुगेदर यानी कि हम साथ साथ हैं। एनीवे यानी कि वैसे भी या किसी ना किसी प्रकार से। एनीवे यानी कि वैसे भी या किसी ना किसी प्रकार से। वी विल गो एनीवे, हम वैसे भी जाएँगे। वी विल गो एनीवे, हम वैसे भी जाएँगे। ऑटोमेटिकली यानी कि खुद ब खुद या अपने आप। द डोर ओपन्ड ऑटोमेटिकली, दरवाजा खुद ब खुद खुल गया। द डोर ओपन्ड ऑटोमेटिकली, दरवाजा खुद ब खुद खुल गया। डीपली यानी कि गहराई से या गंभीरता पूर्वक या गहरे। He is deeply in shock, वह गहरे सदमे में है। He is deeply in shock, वह गहरे सदमे में है। डेफिनेटली यानी कि निश्चित रूप से या जरूर। डेफिनेटली यानी कि निश्चित रूप से या जरूर। इट विल डेफिनेटली रेन, निश्चित रूप से बारिश होगी। इट विल डेफिनेटली रेन, निश्चित रूप से बारिश होगी। डेलिबरेटली यानी कि जानबूझकर। डेलिबरेटली यानी कि जानबूझकर। ही डिड इट डेलिबरेटली, उसने ऐसा जानबूझकर किया। ही डिड इट डेलिबरेटली, उसने ऐसा जानबूझकर किया। हार्डली यानी कि मुश्किल से ही कभी। ही हार्डली गोज देयर, वो मुश्किल से वहाँ जाता है। ही हार्डली गोज देयर, वो मुश्किल से वहाँ जाता है। रेडियली यानी कि आसान से, आसानी से या सरलता से। रेडियली यानी कि आसानी से या सरलता से। दे रेडियली अग्रीड, वे आसानी से सहमत हो गए। दे रेडियली अग्रीड, वे आसानी से सहमत हो गए। टेरिबली यानी कि बुरी तरह से या भीषण रूप से। टेरिबली यानी कि बुरी तरह से या भीषण रूप से। ही वॉज टेरिबली अपसेट, वो बुरी तरह से परेशान था बिल्कुल। टेरिबली यानी कि वो बुरी तरीके से परेशान था। He was terribly upset. Unfortunately यानी कि दुर्भाग्य से। अनफॉर्चुनेटली यानी कि दुर्भाग्य से। अनफॉर्चुनेटली ही फेल्ड, दुर्भाग्य से वह असफल रहा। अनफॉर्चुनेटली ही फेल्ड, वह दुर्भाग्य से असफल रहा। फॉर्चुनेटली यानी कि सौभाग्य से। फॉर्चुनेटली ही पास्ड, सौभाग्य से वह पास हो गया। फॉर्चुनेटली ही पास्ड, सौभाग्य से वह पास हो गया। बैक एंड फॉर्थ यानी कि आगे पीछे। बैक एंड फॉर्थ आगे पीछे। He ran back and forth, वो आगे पीछे दौड़ा। He ran back and forth, वह आगे पीछे दौड़ा। ब्रीफली यानी कि संक्षेप में या संक्षिप्त रूप में। ब्रीफली यानी कि संक्षेप में या संक्षिप्त रूप में।
They said briefly, उन्होंने संक्षेप में कहा। They said briefly, उन्होंने संक्षेप में कहा। मोर ओवर यानी कि सिवाय इसके, के अतिरिक्त, और तो और या से बढ़कर। मोर ओवर का मतलब सिवाय इसके, के अतिरिक्त, और तो और या से बढ़कर। इन सारी जगहों पे आप क्या इस्तेमाल करेंगे? मोर ओवर इस्तेमाल करेंगे। Moreover it is harmful to your health, और तो और ये आपके स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। हम लोग बताते हैं ना कि भाई ऐसा मत करो, ज़्यादा ऑयली मत खाओ, और तो और ये आपके सेहत के लिए हानिकारक है, मतलब आपको मोटा बनाएगी, साथ ही साथ और तो और आपके सेहत के लिए भी हानिकारक है, मतलब moreover it is harmful to your health. Clear? चलिए बढ़ते हैं आगे। नेवर यानी कि कभी नहीं। नेवर यानी कि कभी नहीं। I never go there, मैं वहां कभी नहीं जाता। I never go there, मैं वहां कभी नहीं जाता। रूडली यानी कि बेरुखी के साथ। रूडली यानी कि बेरुखी। Don't talk to me rudely, मुझसे बेरुखी से बात मत करो। Don't talk to me rudely, मुझसे बेरुखी से बात मत करो। नाइसली यानी कि अच्छी तरह से। नाइसली यानी कि अच्छी तरह से। टॉक नाइसली, अच्छी तरह से बात करो। टॉक नाइसली, अच्छी तरह से बात करो। सेफली यानी कि सुरक्षित रूप से। सेफली यानी कि सुरक्षित रूप से। ड्राइव सेफली, सुरक्षापूर्वक ड्राइव करें। ड्राइव सेफली, सुरक्षापूर्वक ड्राइव करें। नॉइजली यानी कि शोर। नॉइजली यानी कि शोर। The train noisily crossed the station, train ने शोर करते हुए स्टेशन पार किया। ट्रेन कैसे स्टेशन पार करती है? शोर मचाते हुए। So the train noisily crossed the station. Oddly यानी कि विचित्र रूप से। ऑडली यानी कि विचित्र रूप से। She performed oddly, उसने विचित्र रूप से प्रदर्शन किया। मतलब किसी का डांस या सॉन्ग हम लोग को पसंद नहीं आता, क्या बोलते हैं, क्या अजीब से विचित्र अजीब सा परफॉर्मेंस था, अजीब सा विचित्र, ऑड। She performed oddly, उसने विचित्र रूप से प्रदर्शन किया। अपबीट यानी कि उत्साहित होना या उत्साहित। They were upbeat for the party, way party के लिए उत्साहित थे। They were upbeat for the party, way party के लिए उत्साहित थे। ऑफिशियली यानी कि आधिकारिक तौर पर। ऑफिशियली यानी कि आधिकारिक तौर पर। I was appointed officially, मुझे आधिकारिक रूप से नियुक्त किया गया था। I was appointed officially, मुझे आधिकारिक रूप से नियुक्त किया गया था। अपराइट यानी कि सीधा। अपराइट यानी कि सीधा। A moment later she sat upright, एक क्षण बाद वह सीधे बैठ गई। A moment later she sat upright, एक क्षण बाद वह सीधी बैठ गई। ओनली यानी कि केवल। ओनली यानी कि केवल। He only ask for money, वह केवल पैसे मांगता है। He only ask for money, वह केवल पैसे मांगता है। सीरियसली यानी कि गंभीरता से। सीरियसली यानी कि गंभीरता से। Do your work seriously, अपने काम को गंभीरता से करें। अंग्रेजी गंभीरता से पढ़ें। Do your work seriously, अपने काम को गंभीरता से करें।
अपवर्ड यानी कि ऊपर की ओर, अपवर्ड यानी कि ऊपर की ओर। गो अपवर्ड, ऊपर की ओर जाएं। गो अपवर्ड, ऊपर की ओर जाएं। ब्यूटीफुली यानी कि खूबसूरती से, ब्यूटीफुली यानी कि खूबसूरती से। The party was beautifully decorated. Party खूबसूरती, पार्टी को खूबसूरती से सजाया गया था। The party was beautifully decorated. Party को खूबसूरती से सजाया गया था। बिटरली यानी कि कटु, बिटरली यानी कि कटु। डोंट स्पीक बिटरली, कड़वा मत बोलो या कटु वचन मत बोलो। डोंट स्पीक बिटरली, कड़वा मत बोलो या कटु वचन मत बोलो। क्लेवरली यानी कि चालाकी से, क्लेवरली यानी कि चालाकी से। She left the party cleverly, उसने बड़ी चतुराई से पार्टी छोड़ दी और वो चली गई। She left the party cleverly, उसने बड़ी चतुराई से पार्टी छोड़ दी। लाइवली यानी कि जीवंत, इसको क्या पढ़ते हैं? लाइवली यानी कि जीवंत। The music concert was lively, संगीत समारोह जीवंत था। The music concert was lively, संगीत समारोह जीवंत था, मतलब बहुत मजा आ रहा था, एकदम बिल्कुल लाइव तरीके से था। क्लोजली यानी कि निकट से। ऑब्जर्व द वर्क क्लोजली, काम को निकट से निरीक्षण करें, काम का निकट से निरीक्षण करें। ऑब्जर्व द वर्क क्लोजली मतलब अपनी निगरानी में रख करके काम करवाएं। फुल्ली यानी कि पूरी तरह से, फुल्ली यानी कि पूरी तरह से। Boss was fully satisfied with our work, boss हमारे काम से पूरी तरह से संतुष्ट थे। बॉस हमारे काम से पूरी तरह से संतुष्ट थे। लोनली यानी कि अकेला, लोनली यानी कि अकेला। शी वॉज फीलिंग लोनली, वह अकेला महसूस कर रही थी। शी वॉज फीलिंग लोनली, वह अकेला महसूस कर रही थी। लाउडली यानी कि जोर से, लाउडली यानी कि जोर से। स्पीक लाउडली, जोर से बोलो। स्पीक लाउडली, जोर से बोलो। जेंटली यानी कि धीरे, जेंटली यानी कि धीरे। वॉश योर फेस जेंटली, अपने चेहरे को धीरे से धोएं, मतलब धीरे धीरे धोएं अपने चेहरे को। आपने देखा होगा ना, फेस वॉश वगैरह ऐड करते हैं, क्या बोलते हैं? Wash your face gently, scrub your face gently, मतलब हल्के हाथों से धीरे धीरे अपने चेहरे को धोएं। Wash your face gently. Openly यानी कि खुले तौर पर, ओपनली यानी कि खुले तौर पर। दे अनाउंस्ड इलेक्शन ओपनली, उन्होंने खुलेआम चुनाव की घोषणा कर दी या की, उन्होंने खुलेआम चुनाव की घोषणा की। They announced election openly. Tightly यानी कि मजबूती से या कसकर, टाइटली मजबूती से या कसकर। होल्ड द रोप टाइटली, रस्सी को कसकर पकड़ें। होल्ड द रोप, रोप का मतलब रस्सी होता है। होल्ड द रोप टाइटली, रस्सी को कसकर पकड़ें। रेस्टफुली यानी कि शांति से, रेस्टफुली यानी कि शांति से। कैन यू वर्क रेस्टफुली, क्या आप आराम से काम कर सकते हैं या शांति से काम कर सकते हैं? Can you work restfully.
ट्रूली यानी कि सही मायने में, ट्रूली यानी कि सही मायने में। He is truly a good friend, वह वास्तव में एक अच्छा दोस्त है। He is truly a good friend, वह वास्तव में एक अच्छा दोस्त है। शार्पली यानी कि तेजी से, शार्पली यानी कि तेजी से। He finished her work sharply on time, she finished her work sharply on time. उसने समय पर अपना काम तेजी से पूरा किया, उसने समय पर अपना काम तेजी से पूरा किया। ठीक है, यहाँ पे she finished her work sharply on time. Painfully यानी कि दर्दनाक, पेनफुली यानी कि दर्दनाक। The story was described painfully, कहानी को दर्दनाक तरीके से वर्णित किया गया था। The story was described painfully, कहानी को दर्दनाक तरीके से वर्णित किया गया था। टेरिबली यानी कि भीषण, टेरिबली यानी कि भीषण। The weather was terribly hot, मौसम भीषण गर्म था। The weather was terribly hot, मौसम भीषण गर्म था। स्वीटली यानी कि मधुरता से, स्वीटली यानी कि मधुरता से। टॉक स्वीटली टू अदर्स, दूसरों से मीठी बातें करें या मीठे तरीके से बात करें, है ना, मधुरता से बात करें। टॉक स्वीटली टू अदर्स, दूसरों से मीठी बातें करें या मधुरता के साथ बातें करें। ठीक है, सो ये थी आज की वीडियो। उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को अगर अभी तक नहीं किया है तो। और इसके साथ ही आपने अगर इसको मिस कर दिया है तो ये बिल्कुल आपके लिए ही है। ये है बेस्ड हम, हमारा साढ़े छः घंटे के में इंग्लिश बोले के ऊपर ये ई बुक है। हमारी फ्री वीडियो कोर्स है सिक्सटी वीडियोस की, उसकी ये ई बुक है। इसके बारे में डिटेल्स के लिए आप अभी व्हाट्सएप करें इस नंबर पे। साथ ही साथ आप अगर जुड़ना चाहते हैं हमारे साथ हमारे premium WhatsApp spoken English course पे, तो अभी इस नंबर पे इंक्वायरी करके पता कर सकते हैं कि क्या आपको इसमें मिलता है, कितने दिनों का कोर्स है, आप क्या इसमें सीख जाएंगे, ये सारी डिटेल्स आपको इस नंबर पे मिल जाएंगी। साथ ही साथ ये है हमारा बेसिक इंग्लिश ग्रामर कोर्स, जिसमें आपकी इंग्लिश ग्रामर की बेसिक्स जो है बिल्कुल आराम से तरीके से क्लियर कर दी जाती है और आप एडवांस के लिए आराम से तैयार हो जाते हैं। इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पे कर सकते हैं। साथ ही साथ ग्रामर बच्चों को सिखाना बच्चों का खेल नहीं, पर अब इस कोर्स के साथ बहुत आसान है क्योंकि हमने और हमारे एक्सपर्ट्स ने मिल करके इस कोर्स को स्पेशली डिज़ाइन किया है किड्स के लिए, ताकि उन्हें अभी अभी वो मक्खन की तरह और खेल खेल में ग्रामर को सीख जाएं और आगे जाकर के उन्हें कभी भी दिक्कत ना हो। इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पे कर सकते हैं। साथ ही साथ ये है हमारा कॉम्बो कोर्स जो कि है इंग्लिश ग्रामर और राइटिंग फॉर स्कूल। राइटिंग से मेरा मतलब है notice writing, application writing, speech writing, essay writing, letter to editor and what not. अब जिस भी क्लास में है उस क्लास के अकॉर्डिंगली आपको आपकी राइटिंग और ग्रामर दोनों ही कराए जाते हैं, बहुत सरलता से कराए जाते हैं। आप सीख जाते हैं वाकई कि एक्चुअल में एग्जाम में लिखे कैसे। इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पे कर सकते हैं। साथ ही साथ ये है हमारा प्रीमियम कॉम्पिटिटिव इंग्लिश कोर्स। अगर आप वा-, वाकई एक सीरियस एस्पिरेंट है, और आपको कोई एग्ज़ाम ऐसा क्रैक करना है जो अंग्रेजी पूछता है, जो कि सारे एग्ज़ाम ही पूछते ही हैं, सो इसके लिए आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें आपकी पूरी इंग्लिश की सिलेबस कवर कराई जाती है, RC, vocabulary, grammar and what not, और क्वेश्चन के लेवल आपको वो प्रैक्टिस कराए जाते हैं जो एक्चुअल एग्जाम में आते हैं। सो इसकी इंक्वायरी भी आप इस नंबर पर कर सकते हैं। इंक्वायरी करते वक्त ध्यान रहें, कोर्स का नाम लिख करके इंक्वायरी करें ताकि हमारे प्रतिनिधि आप तक सही जानकारी पहुँचा पाए। तो और इंक्वायरी भेजने के बाद 24 से 48 घंटों का इंतज़ार करें, क्योंकि बहुत सारे लोग होते हैं तो एक एक करके सबको रिप्लाई करना पड़ता है। हमारे प्रतिनिधि हमेशा लगे रहते हैं इस काम में। तो अगर आपने व्हाट्सएप किया है तो आपको ज़रूर से ज़रूर रिप्लाई मिलेगा, इसके लिए आप निश्चिंत रहें। So yes guys, that's it for today. Thank you so much for watching. Stay tuned to Be Banker, empowering lives through knowledge. Thank you so much for watching. Stay tuned.